नमस्कार, VH news में आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं कोमल भारद्वाज। जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं, कोरोना महामारी का दौर चल रहा है, स्कूल बंद है, कॉलेज बंद है। इसी के साथ ही देश की अर्थव्यवस्था भी खराब हो रही है और हमारी शिक्षा पर भी काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ रहा है। लेकिन हरियाणा से एक ऐसा मामला सामने आया है जहां पर जो शिक्षक हैं वो बच्चों से आधार कार्ड मांग रहे हैं ऑनलाइन दाखिले के लिए। अगर किसी बच्चे के पास आधार कार्ड नहीं है तो उनका वो दाखिला नहीं करवा रहे हैं शिक्षक। तो ये मामला सामने आया है। इस पर जो सरकार ने क्या कदम उठाए हैं, क्या दिशा निर्देश दिए हैं, चलिए दिखाते हैं आपको ये खास रिपोर्ट। कोरोना महामारी के दौर में हर कोई परेशान है, लेकिन इसी बीच कई ऐसे भी मामले सामने आए हैं जो सरकार के लिए चुनौती बन जाते हैं। जी हाँ, जैसे कि देश की अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाना और पूरे देश के बच्चों की शिक्षा का ख्याल रखना। ऐसे में हम बात करेंगे हरियाणा की। हरियाणा के सरकारी स्कूल शिक्षक आधार नंबर व दस्तावेज न होने पर बच्चों को दाखिला नहीं दे रहे हैं। शिक्षकों के द्वारा बिना दस्तावेज ऑनलाइन दाखिला देने से साफ मना किया जा रहा है, जिसकी अनेक शिकायतें मिलने पर सरकार ने अब कड़ा रुख अपना लिया है। स्कूल शिक्षा विभाग ने सभी अधिकारियों और स्कूल मुखिया को साफ कर दिया है कि लॉकडाउन में बिना दस्तावेज दाखिला दिया जाए, बच्चों को आधार से छूट दे। लॉकडाउन के बाद स्कूल खुलने पर ही बच्चों से दस्तावेज लिए जाएंगे। जिन छात्रों का दाखिला छठवीं व नौवीं में होना है उन्हें सीरियल नंबर पर दाखिला दे। इसके साथ ही सरकार के दिए निर्देशों की उल्लंघना पर भी कार्यवाही की जाएगी। नए दाखिला के लिए एसएमसी व मिड डे मील वर्कर के साथ मिलकर अभियान चलाने के यहाँ सरकार के द्वारा निर्देश दिए गए हैं। बता दें कि हरियाणा विद्यालय अध्यापक संघ सरकारी स्कूलों में अधिक से अधिक दाखिला के लिए शिक्षकों की हजारों टीमें यहाँ लगेगी। राज्य कोर कमेटी की महत्वपूर्ण बैठक में राज्य अध्यक्ष सीएन भारती की अध्यक्षता में यह निर्णय लिया गया है कि आंगनवाड़ी के बच्चे जो विद्यालय जाने वाले उनकी सूची को लेकर सर्वे और सोशल मीडिया पर बच्चों के आधार और फोटो को लेकर दाखिला बढ़ चढ़ कर यहाँ ले। और इसके बाद हम आपको बता देते हैं कि अतः कोरोना महामारी के इस दौर में जनजीवन अस्त व्यस्त हो चुका है। अब देखना ये होगा कि सरकार के इस फैसले से हरियाणा के सरकारी स्कूल के दाखिले हो पाते हैं या नहीं और महामारी के इस दौर पर शिक्षा एक सुचारू रूप से चल पाएगी या नहीं, ये देखना होगा। यहाँ VH news के लिए कोमल भारद्वाज की रिपोर्ट।